हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. मैं अभिषेक कुमार आपको गणित पढ़ा रहा हूं, जिसमें हम लोग त्रिकोणमिति पढ़ रहे हैं। आज की वीडियो में हम प्रश्नावली तीन दशमलव चार एन सी ई आर टी को कवर करेंगे, जिससे जिसमें हम लोग पिछली वीडियो में प्रश्न संख्या चार तक हमने कवर किया था। आज इस प्रश्नावली की शेष सवालों को हल करते हैं। तो देरी न करते हुए आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं प्रश्न संख्या पाँच से। प्रश्न संख्या पाँच हमारे पास है। पहली बात तो प्रश्न संख्या पाँच में करने के लिए जो कहा गया है उसके लिए निर्देश है कि निम्नलिखित निम्नलिखित प्रत्येक समीकरणों का व्यापक हल ज्ञात कीजिए। हमें क्या ज्ञात करना है? व्यापक हल। हमने आपको इसके इंट्रोडक्शन में व्यापक हल और मुख्य मुख्य हल के बारे में बताया था। तो हमें इस सवाल में मुख्य हल न पूछ करके व्यापक हल पूछा जा रहा है। तो ये हमारे लिए पांचवी सवाल है, cos four x बराबर cos two x. क्या है? cos four x बराबर cos two x. ठीक है, इसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ हमारा क्या हो जाएगा, सबसे पहली बात तो हम लोग क्या करेंगे, cos two x को पक्षांतर करेंगे। cos two x को क्या करेंगे, पक्षांतर करेंगे। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, cos four x minus cos two x, ठीक है, बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि cos two x को तो हमने क्या कर लिया है, पक्षांतर कर लिया है। अब हमारे पास जो बना वो क्या बना, cos four x minus cos two x. अब हम पहले सूत्र लगाएंगे। कौन सा सूत्र लगाएंगे, cos x minus cos y का। क्या लगाएंगे, cos x minus y, मतलब cos c minus cos d का। क्या लगाएंगे, cos c minus cos d का लगाएंगे। c minus cos d। देखिए cos c minus cos d के लिए जो सूत्र होता है वो होता है माइनस टू साइन। क्या होता है, देखिए cos के माइनस में दोनों साइन ही होते हैं। क्या होते हैं, दोनों साइन होते हैं। यहाँ हमने माइनस पहले से इस पर इसलिए लगा दिया है कि जब बाद में क्या होता है, d minus सी होता है, उसे हम लोग क्या लिखेंगे, c minus D ही लिखेंगे। तो ये क्या हो जाएगा, x plus y by two into क्या हो जाएगा, sine x minus y by two. ठीक है, ये हो गया हमारा इसके लिए cos c minus cos d के लिए। तो हम लोग यहाँ देखिए, यहाँ ये जब सूत्र अप्लाई करेंगे यहाँ तो ये हो जाएगा माइनस टू साइन क्या हो जाएगा, four x plus two x upon two हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ें तो हम लोग लिखेंगे क्या, sine four x minus two x upon कितना, टू, बराबर क्या रहने वाला है, जीरो। देखिए ये हो जाएगा हमारे लिए minus two साइन चार में दो जोड़ेंगे तो छः एक्स, छः में दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा तीन एक्स इंटू साइन चार में दो घटाएंगे तो दो एक्स हो जाएगा और दो में दो से भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा जीरो। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा माइनस टू साइन कितना तीन x into sine two x. अच्छा ऊपर वाली लाइन रहने देते हैं, माइनस टू साइन तीन x into sine two x बराबर क्या हो गया हमारे लिए जीरो। अच्छा हमने यहाँ दो से भाग नहीं दिया था, चार में दो से दो जब घटेगा तो कितना बचेगा दो, और दो से भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा साइन एक्स। ठीक है, अब देखिए हमारे पास यहाँ तीन पद मिले, कौन सा, एक तो माइनस दो है जो अचर पद है, अगला कौन सा है साइन तीन एक्स है, फिर कौन सा है साइन एक्स है। ठीक है, यदि साइन तीन एक्स और साइन एक्स और माइनस दो का गुणनफल जीरो है तो भैया कभी ऐसी बात ही नहीं होगी कि जिसमें वो माइनस दो जो हो वो क्या हो जीरो हो, ये तो संभव नहीं है। दूसरी बात, जीरो कौन कौन हो सकते हैं, जीरो हो सकते हैं कि यदि साइन तीन एक्स बराबर क्या हो जीरो हो, यदि साइन क्या हो तीन एक्स बराबर जीरो हो, तो तीन एक्स बराबर यदि जीरो हुआ तो ये पूरा पद क्या हो जाएगा जीरो आंसर देने लगेगा। दूसरी बात ये भी हो सकती है कि क्या जीरो हो जाए, साइन एक्स बराबर जीरो हो जाए, तो साइन एक्स बराबर भी क्या हो गया जीरो। हम लोगों ने व्यापक हल में यह सूत्र पढ़ा है कि यदि साइन एक्स बराबर क्या होता है जीरो होता है, साइन एक्स बराबर क्या होता है जीरो होता है, तो एक्स बराबर क्या हो जाता है एन पाई, क्या हो जाता है n pi for all n is element of Z। किनके लिए, पूर्णांकों के लिए, सभी पूर्णांकों के लिए जो x की वैल्यू आती है वो क्या आती है एन पाई। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा ये, हम लोग यही सूत्र अप्लाई करेंगे, लिखेंगे क्या सूत्र कौन सा, साइन एक्स बराबर जीरो, साइन एक्स बराबर जीरो, तब एक्स बराबर क्या हो जाएगा एन पाई, क्या हो जाएगा n pi for all n is element of Z के लिए। ठीक है ना, इसी सूत्र का क्या कर रहे हैं हम लोग यहाँ प्रयोग कर रहे हैं, जिसके जिससे हमारा आंसर बनेगा तीन एक्स बराबर एन पाई। क्या बनेगा तीन एक्स बराबर एन पाई। हमें एक्स चाहिए इसलिए यहाँ एक्स बराबर हो जाएगा एन पाई बाई तीन। ठीक है, ये व्यापक हल है। दूसरा यहाँ भी यही सूत्र अप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा साइन एक्स बराबर एन पाई, साइन एक्स बराबर ये हमारे पास जीरो है तो इसलिए हम लोग इसके लिए लिखेंगे एक्स बराबर एन पाई। क्या लिखेंगे एक्स बराबर एन पाई, तो यहाँ हमारा ये आंसर हो जाएगा एक्स बराबर n pi for all n is element of किसके लिए जेड के लिए। ठीक है, यहाँ भी लिख सकते हैं for all n is element of Z के लिए। ये रहा आपका क्या आंसर। कौन कौन से आंसर हैं व्यापक हल में आपके आंसर हो जाएंगे एन पाई बाई तीन और कौन हो जाएगा, और हो जाएगा क्या एन पाई, क्या हो जाएगा एन पाई। ठीक है, ये रहा आपका आंसर। देखिए प्रश्न संख्या छह हमारे पास है कॉस तीन x plus cos x minus cos two x बराबर क्या है हमारे पास जीरो है। ठीक है ना, ये है।
प्लस प्रश्न संख्या क्या है हमारे पास, छह है। देखिए प्रश्न संख्या छह में हमें क्या हल करना है, व्यापक हल। क्या ज्ञात करना है, x का व्यापक हल। अगर x का व्यापक हल हमें ज्ञात करना है तो सबसे पहले तो हमारे पास तीन पद दिए गए हैं, कौन कौन से, एक cos x के cos तीन एक्स, फिर cos x, फिर माइनस cos to x है। देखिए ध्यान से, हम लोग सबसे पहले सूत्र अप्लाई करेंगे। अभी अभी हम लोगों ने जो सूत्र लिखा था वो था cos x minus cos y का। Cos x minus cos y के लिए होता है two sine x plus y by two into sine x minus y by two. ठीक है, अगला क्या होता है, अगर हमको cos x plus cos y लिखने के लिए मिले तो हम लोग क्या लिखेंगे, cos x plus cos y के लिए। तो cos x plus cos y में दोनों ही क्या रहता है, cos। ये हो जाएगा two cos x plus y by two into cos x minus y by two. देखिए यहाँ जो सूत्र लगने वाला है वो सूत्र लगने वाला है प्लस का। कैसे, हम लोग cos to x को नहीं क्या करेंगे, नहीं पकड़ेंगे। किसे किसे पकड़ेंगे, तीन और x को। क्यों, क्योंकि तीन में x जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा, चार, और दो से डिवाइड करेंगे तो टू एक्स बन जाएगा, इस वजह से। ठीक है, तो देखिए यहाँ से सूत्र अप्लाई करेंगे इन दोनों में, तो ये हो जाएगा टू कॉस तीन x plus x by two into क्या हो जाएगा, कॉस तीन एक्स माइनस एक्स बाई क्या हो जाएगा टू, और क्या बच रहा है, माइनस कॉस टू एक्स बच रहा है, बराबर क्या हो जाएगा हमारे लिए, जीरो। ये हो जाएगा। अगली लाइन में देखिए, अगली लाइन हम लिखेंगे तो ये हो जाएगा हमारे लिए टू कॉस तीन में एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा चार, और चार में दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा दो एक्स इंटू ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हमारे पास हो जाएगा क्या, कॉस एक्स। तीन में से घटा देंगे तो कितना बचेगा दो, और दो में दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा कॉस एक्स। ये हो जाएगा माइनस कॉस क्या टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा जीरो। ठीक है, अब कहानी देखिए आगे है। आगे कहानी क्या है कि इन दोनों में अगर देखें तो हमारे पास एक पद ये है और दूसरा पद ये है। इन दोनों पदों में कौन कॉमन है, कॉस टू एक्स क्या है हमारे लिए कॉमन। अगर कॉस टू एक्स कॉमन कर लेते हैं तो पहले वाले पद में कौन बचेगा टू, और यहाँ क्या बचेगा कॉस एक्स माइनस यहाँ क्या बचेगा वन, बराबर क्या हो जाएगा जीरो। ठीक है, अब देखिए यदि कॉस टू एक्स और two cos x minus one का जो गुणनफल है यदि वो जीरो है, यदि वो क्या है जीरो है, तो जो हमारा आंसर होगा वो क्या हो जाएगा कि हम लोग कह सकते हैं कि यदि क्या कॉस टू एक्स बराबर क्या हो जीरो हो, यदि कॉस टू एक्स बराबर क्या हो जीरो हो तो क्या होगा आंसर। दूसरी बात, यदि क्या हो two cos x minus one बराबर जीरो हो तब क्या होगा। हमें व्यापक हल ज्ञात करना है, इसलिए कॉस एक्स बराबर जीरो, कॉस एक्स बराबर जीरो, जब कॉस एक्स बराबर जीरो होता है तो जो आंसर होता है एक्स का वो होता है टू एन पाई। क्या होता है टू एन पाई। देखिए कॉस एक्स बराबर जीरो है तो हम लोग यहां लिखेंगे क्या, कॉस टू एक्स बराबर जीरो, तब हम लोग लिखेंगे टू एक्स बराबर टू एन पाई। क्या लिखेंगे, टू एन पाई। कब, for all n is element of किसके लिए, z के लिए। ठीक है, टू को उधर ट्रांसफर करेंगे तो x बराबर हो जाएगा टू एन पाई बाई क्या हो जाएगा टू, तो x बराबर क्या हो जाएगा एन पाई, x बराबर क्या हो जाएगा एन पाई। ठीक है, ये रहा आपका जब cos two x बराबर जीरो होगा तब आंसर। दूसरी बात उन्होंने कहा है यदि two cos x minus one बराबर जीरो है तब बताइए, तो यहाँ हो जाएगा टू cos x बराबर माइनस एक है तो उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस एक हो जाएगा। अगला क्या हो जाएगा cos x बराबर कितना वन बाई टू, क्या हो जाएगा cos x बराबर वन बाई टू। ठीक है, अगर cos x बराबर वन बाई टू है तो ध्यान से देखिए, इसे हम लोग वहां हल जाके हल करेंगे, वो टेबल हमें याद होनी चाहिए कि cos एक बटा दो कितने का मान होता है। तो देखें तो cos एक बटा दो मान होता है साठ अंश का, साठ अंश में को रेडियन में यदि हम लोग परिवर्तित करें तो पाई बाई तीन मिलेगा, मतलब cos x बराबर cos pi by तीन, cos x बराबर cos pi by तीन। और कंडीशन होती है कि यदि cos x बराबर cos y हो, यदि cos x बराबर क्या हो cos y हो, तो x का जो व्यापक हल होता है वो होता है two n pi plus minus y, x बराबर two n pi plus minus y. तो यहाँ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x बराबर two n pi plus minus pi by तीन। ये हो गया किसके लिए, दूसरे वाले पद के लिए, जब two cos x minus one बराबर क्या हो जीरो हो तब व्यापक हल ये होगा। और दूसरी बात x बराबर क्या हो जब n पाई हो तो आंसर क्या होगा ये होगा। ठीक है, प्लस एक बटा दो की बात हुई है तो प्लस एक बटा दो की अगर बात करें तो यहाँ हमारे लिए अगर देखें तो हम यहाँ क्या लेंगे, पॉजिटिव ही लेंगे। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा पाई बाई तीन। ठीक है, ये रहा इस प्रकार से ये प्रश्न संख्या छह। ठीक है, देखिए बढ़ते हैं प्रश्न संख्या सात की ओर। प्रश्न संख्या सात हमारे पास है sine two x plus cos x बराबर क्या zero. Sine two x plus cos x बराबर क्या है जीरो है। तो कह रहे हैं कि क्या ज्ञात कीजिए, व्यापक हल ज्ञात कीजिए। देखिए हम लोग क्या करते हैं, हमारे पास यहाँ साइन टू एक्स है और यहाँ क्या है cos x है। आपको याद हो तो हमने क्या साइन टू एक्स के लिए भी फॉर्मूले पढ़ रखे हैं। तो साइन टू एक्स का जो फॉर्मूला होता है वो होता है टू साइन एक्स इंटू क्या होता है cos x। ठीक है, यहाँ क्या हो जाएगा साइन टू एक्स का जो फॉर्मूला जब यहाँ लगाएंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा टू साइन एक्स इंटू क्या हो जाएगा cos x plus क्या हो जाएगा cos x बराबर क्या हो जाएगा जीरो। देखिए इन दोनों में क्या कॉमन है, इन दोनों में देखें हम लोग तो cos x common है। क्या कॉमन है cos x। अगर cos x common कर लेंगे तो यहाँ क्या बचेगा टू साइन एक्स प्लस क्या बचेगा वन बराबर क्या हो जाएगा जीरो। ठीक है, देखिए अब हमारे पास यहाँ क्या हो गया, एक पद ये हो गया, दूसरा पद ये हो गया, इन दोनों पदों का गुणनफल हमारे लिए क्या है जीरो है। अगर जीरो है तो दोनों में से कोई एक तो जीरो होगा ही होगा। मान लीजिए कि यदि cos x बराबर क्या होता है जीरो होता है तब आंसर क्या बनेंगे। और दूसरी बात यदि क्या हो जाए टू साइन x my plus one बराबर जीरो हो जाए तब आंसर क्या होंगे। तो हम दोनों में आंसर को इवेल्युएट करेंगे, निकालेंगे। देखिए कैसे, यदि cos x बराबर जीरो हुआ, यदि cos x बराबर जीरो हुआ तब तो सीधे सीधे सूत्र लगाएंगे cos x बराबर जीरो के लिए। cos x बराबर जीरो के लिए सीधे सीधे सूत्र लगाएंगे तो x बराबर हमारे लिए क्या हो जाएगा, टू एन पाई। क्या हो जाएगा, टू एन पाई। तो यहां हो जाएगा x बराबर टू एन पाई, ठीक है ना। ये रहा आपका पहला आंसर, ठीक है। देखिए अगर हम लोग बात करें कि cos zero कब कब होता है, cos zero कब कब होता है, तब यह बात निकल के आएगी। हम लोगों ने देखा था क्या, हम लोगों ने कार्तीय तल देखा है। देखिए ये हमारा क्या है, एक्स एक्सिस है, ये हमारा क्या है, वाई एक्सिस है, ठीक है। तो यहाँ हमारा क्या हो जाएगा, हमारा यहाँ हो जाएगा ये जीरो डिग्री है, ये क्या है जीरो डिग्री, ये क्या है पाई बाई टू है, ये हमारे पास क्या है पाई है, ये क्या है थ्री पाई बाई टू है, ये क्या है हमारे लिए टू पाई है, ठीक है। देखिए cos zero कब कब होता है, cos zero तो ऑड पाई पर होता है, cos zero कब कब होता है, ऑड पाई पर होता है। तो इसके लिए अगर हम लोग लिखेंगे तो हमारे पास क्या आना चाहिए, पाई बाई टू आना चाहिए। तो यहाँ हो जाएगा क्या, यहाँ हो जाएगा क्या, इसके लिए आंसर होगा two n plus one into क्या पाई बाई टू, ठीक है। cos x बराबर जब जीरो होगा तो आंसर होगा क्या two n plus one into क्या होगा पाई बाई टू, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि cos तो जीरो पाई बाई टू पे होता है, नब्बे पे होता है, जीरो डिग्री पे नहीं होता, ठीक है। टू एन पाई में अगर n बराबर हम लोग zero two n pi two n pi अगर n बराबर जीरो रखेंगे तो ये पूरा पद क्या हो जाएगा जीरो, जो कि गलत है, समझ रहे हैं ना। तो सही के लिए क्या लिखेंगे, cos x बराबर जीरो जब होगा तब क्या होगा, x बराबर two n plus one into क्या पाई बाई टू। ये रहा आपका क्या एक आंसर। दूसरे आंसर की ओर बढ़ते हैं। दूसरा आंसर हमारा क्या हो जाएगा, दूसरे में है हमारे पास two sine x plus one बराबर क्या जीरो, ठीक है। तो देखिए ये हमारा क्या हो जाएगा, टू साइन एक्स बराबर हो जाएगा माइनस वन, क्या हो जाएगा माइनस वन। तो यहां से टू को ट्रांसफर करेंगे तो ये हो जाएगा साइन एक्स बराबर माइनस वन बाई क्या two, minus one by two. अब ध्यान से देखिए कि साइन जो एक्स है वो साइन एक्स बराबर साइन वाई, क्या साइन एक्स बराबर साइन वाई। तो सबसे पहली बात तो माइनस एक बटा दो को देख लेते हैं, माइनस एक बटा दो कहाँ कहाँ मिलेगा। देखिए चतुर्थांश में चलें, ये हमारा हो जाएगा ए, ये एस और ये टी और ये कौन सी। भैया अगर हम देखें तो ए में क्या होता है, ऑल पॉजिटिव रहता है, इसमें कौन कौन साइन और कॉसेक पॉजिटिव रहता है, ठीक है। तो हमें चाहिए क्या, निगेटिव चाहिए ना, तो साइन पहले खाने में पॉजिटिव मिलेगा ना तो दूसरे खाने में मिलेगा, मिलेगा तीसरे खाने में और चौथे खाने में। अब पहले देख लीजिए एक बटा दो साइन तीस अंश का मान होता है, तो एक बटा दो जब तीस अंश का मान होता है तो तीस अंश में रेडियन को पाई बाई छह कहते हैं, क्या कहते हैं पाई बाई छह। तो ये हमारा क्या है पाई, अगर इस खाने में आना है तो पाई में क्या जोड़ना पड़ेगा पाई बाई छह, तो छह का नम छह और ये क्या हो जाएगा सात पाई बाई छह। ये हो जाएगा साइन एक्स बराबर क्या साइन क्या साइन सात पाई बाई छह।
देखिए ध्यान से, यदि क्या बने सूत्र इस प्रकार बने कि इस प्रकार से साइन एक्स बराबर साइन वाई प्रकार से, तो साइन एक्स बराबर जब साइन वाई होता है तो एक्स के व्यापक मान के लिए लिखते हैं एन पाई प्लस माइनस एक की होल पावर एन इंटू क्या वाई, ये होता है हमारा क्या व्यापक मान। ठीक है, तो देखिए यहां इसके लिए जब लिखेंगे तो यह हो जाएगा x बराबर टू एन टू एन क्या एन पाई, क्या हो जाएगा एन पाई प्लस माइनस एक की होल पावर क्या एन, और y की जगह क्या हो जाएगा सात पाई बाई छह। ठीक है, ये रहा आपका आंसर दूसरे वाले पद के लिए। ठीक है, इस प्रकार प्रश्न संख्या सात में जो आंसर आए हैं वो है x बराबर two n plus one into pi by two और अगला है एन पाई प्लस माइनस एक की होल पावर एन इंटू सात पाई बाई छः। ठीक है, बढ़ते हैं। ये प्रश्न संख्या आठ है हमारे पास, सेक स्क्वायर टू एक्स बराबर one minus tan two x. ठीक है, इसका हमें क्या करना है, व्यापक हल ज्ञात करना है। तो हम देखेंगे सबसे पहले सर्वसमिका। हमारे पास एक सर्वसमिका थी one plus tan square x बराबर सेक स्क्वायर एक्स। ठीक है, देखिए यहाँ कोड क्या है हमारे पास, दो गुना दो गुना है, यहाँ भी कोड दो गुना है और यहाँ भी कोड क्या है दो गुना है। तो यदि हम लोग यहाँ भी कोड क्या कर ले दो गुना कर ले तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्या हो जाएगा one plus tan square two x बराबर सेक स्क्वायर टू एक्स। देखिए अगर हम देखें तो हमारे पास कोई फार्मूला बन नहीं रहा है। यदि हम लोग इस एक को उठा के इस पार लेके आए पक्षांतर कर दें तो यहाँ क्या बनेगा, ये हो जाएगा sec square two x minus one बराबर माइनस टेन टू एक्स। ठीक है, अब देखिए यदि हम इस एक को क्या कर दें पक्षांतर कर दें तो यहाँ क्या हो जाएगा sec square two x minus one बराबर क्या हो जाएगा टेन स्क्वायर टू एक्स। इसका मतलब है कि हम लोग इस वाले बाएं वाले पद की जगह क्या लिख सकते हैं tan square two x, tan square two x और बराबर हो जाएगा माइनस टेन टू एक्स। ठीक है, देखिए इस वाले पद को हम क्या करेंगे फिर से पक्षांतर कर देते हैं, ये हो जाएगा टेन स्क्वायर टू एक्स, यहाँ माइनस है इस पर आएगा तो प्लस हो जाएगा टेन टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा जीरो। ठीक है, हम इन दोनों पद में से क्या करते हैं टेन एक्स क्या कर लेते हैं टेन टू एक्स कॉमन कर लेते हैं। जब टेन टू एक्स कॉमन कर लेंगे तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा टेन टू एक्स और प्लस यहाँ क्या बचेगा वन बराबर क्या हो जाएगा जीरो। ठीक है, अब आगे बढ़िए, देखिए हमारे पास इन दो पदों का गुणनफल यदि जीरो है तो दोनों में से कोई एक जीरो होगा। यदि क्या हो जाए, यदि टेन टू एक्स बराबर क्या हो जाए जीरो हो जाए, यदि टेन टू एक्स बराबर क्या हो जाए जीरो हो जाए, तब सूत्र होता है कि थीटा बराबर एन पाई, थीटा बराबर क्या होता है एन पाई, इसलिए यहाँ जो एक्स का मान आएगा वो एन पाई आएगा, n pi by two for all n is element of किसके लिए इंटीजर के लिए। ये तो रहा आपका क्या पहला हल। दूसरे हल की बात करें तो देखिए यदि ऐसी बात हो कैसी कि tan two x plus one वाला क्या हो जाए जीरो हो जाए, मतलब इन दोनों में से कोई एक तो जीरो होगा तभी तो हमें आंसर जीरो मिल रहा है। तो यदि tan two x plus one बराबर जीरो हो तो क्या हो जाएगा, टेन टू एक्स बराबर माइनस वन, क्या हो जाएगा, प्लस वन को ट्रांसफर करेंगे उस बार तो क्या हो जाएगा, माइनस वन। अब देखिए टेन टू एक्स बराबर अगर माइनस वन है तो हम सबसे पहले देखेंगे कि टेन माइनस एक मान कितने का होता है। ये देखिए हम चतुर्थांश की बात करते हैं, ये रहा हमारा क्या, चतुर्थांश। यहाँ ये प्रथम चतुर्थांश है, ये द्वितीय है और ये कौन, तृतीय है और ये कौन, चतुर्थ है। यहाँ ए होता है, एस होता है, टी होता है और सी होता है। इसमें ऑल पॉजिटिव, सब पॉजिटिव, इसमें साइन और कॉसेक पॉजिटिव, तो यहाँ टेन आपको क्या मिलेगा, निगेटिव मिलेगा, मतलब सेकंड वाले में। अगली बात, यहाँ टेन पॉजिटिव रहेगा और यहाँ क्या रहेगा, चौथे में भी टेन क्या रहेगा, निगेटिव रहेगा, मतलब मैं आंसर जो मिलेंगे वो दूसरे और चौथे खाने में मिलेंगे। तो ध्यान से देखिए, दूसरे खाने में अगर एक की बात करें तो एक पैंतालीस अंश का मान होता है और पैंतालीस अंश को पाई बाई फोर कहते हैं। तो दूसरे खाने के लिए इसे कैसे लिखेंगे, टेन टू एक्स बराबर टेन क्या लिखेंगे, pi minus pi by four, pi minus pi by four. तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा टेन टू एक्स बराबर tan three pi by four. देखिए जब टेन एक्स बराबर टेन अल्फा होता है, टेन एक्स बराबर टेन वाई होता है, तब सूत्र होता है टू एक्स बराबर एन पाई, क्या एन पाई अल्फा, क्या होता है एन पाई अल्फा, ठीक है। टू एक्स बराबर टेन टू एक्स बराबर टेन अल्फा, ठीक है। तो टू एक्स बराबर हमारे पास हो जाएगा जाएगा टू एक्स बराबर n pi plus three pi by four, ठीक है। अब हम इस दो को क्या करेंगे, पक्षांतर करेंगे, तो यहाँ क्या हो जाएगा, x बराबर n pi by two plus three pi by कितना, एट, ठीक है। ये रहा किसके लिए, दूसरे वाले पद के लिए answer for all n is element of किसके, इंटीजर के लिए, ठीक है। देखिए साइन तीन एक्स प्लस साइन पाँच एक्स बराबर क्या है हमारे पास, जीरो, ठीक है। देखिए साइन एक्स प्लस साइन तीन एक्स प्लस साइन पाँच एक्स बराबर क्या है हमारे पास, जीरो। देखिए हमें यहाँ सबसे पहले सी और डी लगाना पड़ेगा, क्या लगाना पड़ेगा, सी डी। तो देखिए इसमें से हम तीन को छोड़ देते हैं और यहाँ क्या, sine x plus sine five x plus sine three x को क्या कर लेते हैं, इस प्रकार से सेट करके लिख लेते हैं। अब देखिए ध्यान से, ये साइन एक्स है, ये साइन फाइव एक्स है और ये हमारा क्या है, साइन थ्री एक्स। तो हम लोग सबसे पहले सूत्र लगाएंगे किसका, sine x plus sine y का। तो sine x plus sine y का सूत्र होता है two sine x plus y by two into cos x minus y by two, ठीक है ना। देखिए ध्यान से, हम लोग सबसे पहले ये सूत्र जब यहाँ अप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, टू साइन एक्स प्लस पाँच एक्स बटे दो इंटू क्या हो जाएगा, कॉस एक्स माइनस पाँच एक्स बटे दो प्लस क्या हो जाएगा, साइन तीन एक्स बराबर क्या हो जाएगा, जीरो।
ध्यान से देखिए, अगर हम पाँच में एक जोड़ के दो से भाग देंगे तो यहाँ कितना हो जाएगा, टू साइन तीन एक्स इंटू यहाँ हो जाएगा पाँच में से एक घटा देंगे तो माइनस चार, और दो से भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा minus two x, minus two x plus पाँच में से एक गया तो चार, और चार में दो से भाग दिए तो minus two x plus sine कितना थ्री एक्स बराबर क्या हो जाएगा जीरो। देखिए एक पद हमारे पास ये है और ये हमारे पास क्या है दूसरा पद है, इसमें भी साइन तीन एक्स है और इसमें भी साइन तीन एक्स है, तो इन दोनों में से साइन तीन एक्स क्या कर लेंगे हम लोग, कॉमन कर लेते हैं। साइन तीन एक्स यदि कॉमन कर लेंगे तो क्या बचेगा हमारे पास, बचेगा टू कॉस माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा होता है, तो two cos two x plus क्या बचेगा वन बराबर क्या हो जाएगा जीरो। देखिए फिर से हमारे पास दो पद बचे हैं, एक पद साइन तीन एक्स है और दूसरा two cos two x plus one बराबर क्या है जीरो। यदि इन दोनों का गुणनफल जीरो है तो कोई एक जीरो होगा। मान लीजिए कि यदि साइन तीन एक्स बराबर क्या हो गया जीरो हो गया, साइन तीन एक्स बराबर क्या हो गया जीरो हो गया, ठीक है, कि यदि साइन तीन एक्स बराबर क्या हो गया जीरो हो गया तो हमारा जो आंसर होता है वो होता है थीटा बराबर एन पाई। क्या होता है एन पाई, ठीक है। तो हमारा यहाँ आंसर हो जाएगा x बराबर एन पाई बाई तीन for all n is element of किसके लिए, जेड के लिए, ठीक है। ये पहला सोल्यूशन है। दूसरा सोल्यूशन देखिए, दूसरे सोल्यूशन में हमें क्या करना है, two cos two x plus one बराबर यदि जीरो हुआ, two cos two x plus one बराबर यदि जीरो हुआ तो यहाँ क्या हो जाएगा टू कॉस टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा माइनस वन। इस दो को भी पक्षांतर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा कॉस टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा माइनस एक बटे दो। अब ध्यान से देखिए कि कॉस माइनस एक बटा दो कहाँ कहाँ होता है, किस किस चतुर्थांश में, तो यहाँ होता है ए ऑल पॉजिटिव, यहाँ होता है साइन और कौन कॉसेक पॉजिटिव, तो यहाँ हो जाएगा साइन और कौन कॉसेक पॉजिटिव, तो यहाँ हो जाएगा कौन कॉस निगेटिव हो जाएगा इस खाने में, यहाँ टेन और कॉट पॉजिटिव है तो इस खाने में भी निगेटिव रहेगा, बाकी इस खाने में क्या रहेगा हमारा पॉजिटिव रहेगा, ठीक है, क्योंकि सी आता है, सी में कॉस और सेक होता है, ठीक है, तो इस खाने में है हमारा। अब एक बटा दो मान होता है साठ अंश का, साठ अंश को क्या बोलते हैं पाई बाई तीन, कितना बोलते हैं पाई बाई तीन, तो ये क्या हो जाएगा कॉस टू एक्स बराबर cos pi minus pi by तीन, ठीक है, ये हो जाएगा कितना कॉस टू एक्स बराबर कॉस टू पाई बाई तीन, ठीक है, तीन एक नाम तीन, तीन में से गया कितना दो, दो पाई बाई तीन। देखिए कॉस एक्स बराबर जब कॉस वाई होता है तो हमारा आंसर होता है थीटा बराबर two n pi plus minus alpha, ठीक है। दो से क्या करेंगे डिवाइड करेंगे, दो से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा x बराबर, यहां से दो क्या हो जाएगा ये दो, दो से अच्छा डिवाइड कर देते हैं, two n pi by two plus minus two n pi by दो गुणे कितना तीन, दो से ये वाला दो और ये वाला दो क्या हो गया कट गया, तो x बराबर हो जाएगा n pi plus minus pi by तीन, ठीक है। ये रहा आपका answer for all n belongs to किसके लिए इंटीजर के लिए।
इस प्रकार प्रश्नावली तीन दशमलव चार आपकी क्या होती है, एनसीईआरटी से समाप्त होती है। I hope video आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय।